हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस यूरो क्वालिफायर्स के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेले जाएगा Republic of Ireland versus Netherlands के बीच। तो नीदरलैंड्स वर्ल्ड की one of the top team में काउंट होती है। कई बड़े बड़े स्टार प्लेयर जो है वो नीदरलैंड के लिए खेलते हैं। इनका मैच है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से, जो कि एक अगर आप नीदरलैंड से कंपेयर करें तो एवरेज सी टीम है एज कंपेयर टू नीदरलैंड। एक बार मैं आपको इनका वाला ग्रुप दिखा देता हूँ यूरो क्वालिफायर्स का। तो इस ग्रुप में अभी फ्रांस टॉप में है, लेकिन सेकंड स्पॉट में नीदरलैंड है और इन्होंने बाकियों से एक एक दो दो मैचेस कम खेले हैं। तीन में इनकी दो विक्ट्रीज है, एक लॉस है, छह गोल स्कोर किए, चार गोल कंसीड किए और छह इनके पॉइंट है। वहीं आयरलैंड फोर्थ स्पॉट में है, चार में एक विक्ट्री है, तीन लॉस है, चार गोल स्कोर किए लेकिन पांच गोल कंसीड भी कर दिया और तीन इनके पॉइंट है। अब मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ फ्रांस मोस्ट प्रॉब्ली इस ग्रुप में टॉप में फिनिश कर जाएगी, लेकिन जो टीम सेकंड में फिनिश कर सकती है उसकी हाई चांसेस है कि वो टीम नीदरलैंड हो सकती है। एक बार मैं आपको दोनों टीम का जो है प्रीवियस मैच का रिजल्ट दिखाता हूँ। अभी दो दिन पहले ही दोनों ने एक एक मैच खेला है सेम ग्रुप का। तो नीदरलैंड ने इसी ग्रुप की टीम ग्रीस को थ्री नील के मार्जिन से इजीली हरा दिया था उस मैच में। कोडी गापको, वेगहॉस्ट और डिरून तीनों का एक एक गोल था और डम्फ्रीज के दो असिस्ट थे। वही जो आयरलैंड है वो अपना लास्ट मैच टू नील से फ्रांस के हाथों हार के आई है। फिलहाल इस वाले मैच की बात की जाए, ऑल्दो आयरलैंड अपने घर में जरूर खेल रही है, लेकिन नीदरलैंड आयरलैंड से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। तो इस मैच को जीतने के लिए नीदरलैंड एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी के लिए हम स्मॉल लीग में नीदरलैंड को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम की अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले स्टार्ट करते हैं नीदरलैंड से। तो नीदरलैंड यहाँ पे फेवरेट टीम है। अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि जो सेवन प्लेयर है वो नीदरलैंड के पिक करने वाला हूँ। तो इनकी प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। फ्लैकन इनके गोलकीपर होंगे, बैक थ्री में खेलते हैं जिसमें डिवराय, वेंडाइक और डिलीट इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा जो इनके लेफ्ट विंग बैक है डेली ब्लिंड, ये चार डिफेंडर आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। अब अगर नाथन एकी फिट होते हैं ना तो डिलीट या डिवराय में कोई एक बैठेगा, फिर नाथन एकी खेलेंगे, लेकिन वो पिछले मैच में जल्दी सब्स्टिट्यूट हो गए थे, शायद वो इंजर्ड हो गए। तो अभी मैं एज्यूम कर रहा हूँ यही बैकलाइन होगी। फिलहाल इस मैच में अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा नीदरलैंड को करूंगा। अच्छा क्लीन शीट का चांस है क्योंकि आयरलैंड डिफेंसिव वाइज तो ठीक ठाक है लेकिन अटैकिंग वाइज ज़्यादा बेटर नहीं है। तो आप चाहे तो चारों के चारों डिफेंडर पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर ले आ रहा हूँ, तो मैं अभी कोई तीन ही डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। तो ये बैकलाइन में मेरी टॉप थ्री चॉइस है, Blind, Van Dijk and de Ligt. किसी एक को ड्रॉप करने में डिवराई को करूंगा क्योंकि डिवराई के जनरली उतने ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट नहीं आते, जबकि ब्लिंड, डिलीट, वेंडाइक तीनों डिफेंसिव पॉइंट के मामले में उनसे बेटर है और वेंडाइक और डिलीट तो बहुत ज़्यादा हेडर में भी सॉलिड है। बाकी ब्लिंड जो है वहाँ से अटैकिंग आउटपुट भी दे सकते हैं। आपको चारों पिक करने हैं, आप चारों भी पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी वेंडाइक, डिलीट और ब्लिंड तीन डिफेंडर को पिक करके गया हूँ।
डिरून डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे। लास्ट मैच में इन्होंने सेट पीस सिचुएशन में एक गोल मारा था, लेकिन ये हर मैच में गोल मारने वाले प्लेयर नहीं, एक डीएमएफ है, तो अभी मैं डिरून को इग्नोर कर रहा हूँ। बट आपको लगता है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, कंसीडर कर सकते हो, बिना गोल असिस्ट के कुछ डिसेंट पॉइंट दे सकता है, बट अभी के लिए मैंने डिरून को इग्नोर किया है। अभी मैं मिडफील्ड में फ्रैंकी डियोंग को पिक करूंगा। ये बहुत ज़्यादा रिलायबल प्लेयर है, बताने की जरूरत नहीं, बार्सिलोना के लिए खेलते हैं, बिना गोल असिस्ट के अच्छे खासे पॉइंट देते हैं और ये गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है, तो मैंने फ्रैंकी डियोंग को पिक किया। मैं डमफ्रीज को 100% रिकमेंड करूंगा, पिछले मैच में दो असिस्ट दिए हैं और नीदरलैंड नेशनल टीम में ना, वैसे इंटर मिलान जो उनका क्लब है वहां के लिए भी एज अ विंग बैक खेलते हैं, यहाँ भी खेलते हैं, लेकिन यहाँ जो इनकी पोजीशनिंग होती है और भी ज़्यादा एडवांस हो जाती है, एज अ विंगर ही खेलते हैं जब नीदरलैंड अटैक करती है। लास्ट मैच में भी कई बार ये गोल मारने के क्लोज है, दो असिस्ट ऑलरेडी इन्होंने दे दिए, तो डमफ्रीज जिस तरह का परफॉर्मेंस कर रहे हैं मस्ट पिक रहेंगे और कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन रहने वाले हैं। इसके अलावा मैं कोडी गापको को भी श्योरली पिक करूंगा। जब से इन्होंने नीदरलैंड नेशनल टीम में ब्रेक इन किया है, हर एक मैच में इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहता है, तो गापको भी मस्ट पिक है। लास्ट मैच में इनका भी गोल आया और गापको और डमफ्रीज जो है इस मैच में मुझे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन नजर आ रहे हैं। अब वेगोस्ट, शावी सिमंस दोनों अच्छे प्लेयर है। वेगोस्ट ने लास्ट मैच में गोल मारा, लेकिन वेगोस्ट ऐसा प्लेयर है ना जो बिना गोल असिस्ट के बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देता है और हेडर में गोल मारता है, और जो नीदरलैंड के सॉरी आयरलैंड के डिफेंडर है ना वो फिजिकली सॉलिड है, हेडर में अच्छे है, तो मुझे लगता है इस मैच में वेगोस्ट को रोक सकते हैं। तो अभी मैंने एक छोटा सा रिस्क लिया और मैं वेगोस्ट को पिक नहीं कर रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ शावी सिमंस के साथ। जो सिमंस है ये बंदा भी रिसेंटली आरबी लेप्जिग में खेल रहा है, बुंदेसलीगा में बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस रहा है वहाँ अभी क्लब फुटबॉल में, और नीदरलैंड नेशनल टीम में भी जब से आया है इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा, काफ़ी अच्छा पेसी स्किलफुल प्लेयर है जो गोल असिस्ट कर सकता है। तो मैं अभी के लिए जावी सिमंस के साथ जा रहा हूँ, लेकिन आपको लगता है सिमंस फ्लॉप होगा तो आप या तो वेगहोस्ट ले सकते हैं या आप पीछे से फोर्थ डिफेंडर के साथ जा सकते हैं। तो ये नीदरलैंड की इलेवन थी जो मैंने सेवन प्लेयर लिया। मैं वेंडेक, डिलीट, ब्लिंड को डिफेंस से ले गया, मैं मिडफील्ड में फ्रैंकी डियोंग और डमफ्रीज को ले गया, इसके अलावा मैं सिमंस और गापको को फॉरवर्ड में पिक करके गया हूं। बाकी जो वेगोस्ट है वो भी आपके लिए एक ऑप्शन हो सकते हैं। अब पेनाल्टी कौन लेगा मैं श्योर नहीं हूं, क्योंकि इनकी पेनाल्टी लेते थे मेम्फिस डिपाई, लेकिन अभी वो स्क्वाड का हिस्सा नहीं है, तो ऐसा हो सकता है मे बी गापको या वेगोस्ट में कोई ले ले, बट मैं बट मैं इस बात की जो है श्योरिटी से नहीं कह सकता। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम या अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट आयरलैंड की, तो बजूनू इनके गोलकीपर होंगे। मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में ज़्यादा टेस्ट हो सकते हैं, तो जो गोलकीपर है मैं बजूनू को ही पिक करके चल रहा हूँ। ये भी बैक थ्री में खेलते हैं जिसमें कॉलिंस, डफी और ईगन इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा जो लेफ्ट विंग बैक है मैकलीन, ये चार डिफेंडर आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। फिलहाल मैं इनके डिफेंस में एक प्लेयर पिक कर रहा हूँ, वह है मैकलीन। इसने जब भी रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के लिए खेला है बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस किया, वर्क रेट बहुत अच्छा है, डिफेंसिव भी करता है, ऑफेंसिव वाइज भी अच्छा है। लास्ट मैच में सेकंड हाफ में आया था और काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। और मैंने देखा है कुछ कुछ कॉर्नर्स फ्री किक लेते हुए भी मैकलीन को, तो मैं अभी के लिए मैकलीन को पिक करके चल रहा हूँ। बाकी जो इनके सेंटर बैक्स हैं, ईगन, डफी, कॉलिंस हेडर में तो सॉलिड है, लेकिन डिफेंसिव पॉइंट के मामले में थोड़े इनकंसिस्टेंट है। जो इनके राइट विंग बैक है ब्राउनी, ये भी डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, पिछले मैच में दिए थे, बट अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, मेरे को और बेटर ऑप्शन मिल ले, लेकिन ये एक ऑप्शन हो सकते हैं। अभी मैं मिडफील्ड में कूलन को लेके गया हूँ, बर्नली के लिए खेलते हैं प्रीमियर लीग में, अच्छे प्लेयर है, डिफेंसिव ऑफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, कॉर्नर्स वगैरह भी शेयर करेंगे मे बी मैकलीन के साथ। बाकी मैं नाइट को लेके गया हूँ, लेकिन आप नाइट वाले प्लेस में चाहे तो मुलम्बी ले सकते हैं, बट मुलम्बी को मैंने लास्ट मैच में पिक तो किया था, इन्होंने बहुत ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट नहीं दिए थे फ्रांस के अगेंस्ट, और दूसरा है सिक्सटी मिनट के आसपास सब्सिट्यूट हो गए थे, जबकि नाइट ने डिफेंसिव पॉइंट भी दिए थे और ये फुल 90 मिनट भी खेल रहे थे और काउंटर में भी रन्स बना रहे थे। इस वजह से मैं नाइट के साथ गया हूँ, बट आप नाइट वाले प्लेस में चाहे तो मुलम्बी को पिक करके चल सकते हैं। ईदा अकबर ने दोनों फॉरवर्ड है, दोनों बिना गोल असिस्ट के बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देते हैं, और जहां तक मुझे लग रहा है नीदरलैंड क्लीन शीट रख लेगी, तो मैं ईदा अकबर ने इनके दोनों फॉरवर्ड को इग्नोर करके गया हूँ। तो ये आयरलैंड की इलेवन थी, जो मैंने चार प्लेयर लिए, मैं गोलकीपर ले गया, मैं मैकनील ले गया हूँ, मैं कूलन और नाइट को पिक करके गया हूँ। बाकी ब्राउनी आपके लिए ऑप्शन है और मोलम्बी भी एक ऑप्शन रहने वाले हैं। पेनाल्टी इनकी कौन लेगा, ये मैं श्योर नहीं हूँ, लास्ट पेनाल्टी दी थी इनकी रॉबी ब्रेडी ने, लेकिन वो बंदा स्क्वाड में नहीं है फिलहाल। अभी जो मेरी इस मैच की prediction रहने वाली है, <clears throat> मैं एक टू नील या एक टू वन टाइप की नीदरलैंड विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, बट जहां तक मुझे लग रहा है नीदरलैंड यहाँ पे क्लीन शीट से जीत जाएगी। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर जो है मैंने बजुनो को पिक किया है आयरलैंड से, तीन डिफेंडर मैंने नीदरलैंड से लिए, डिलीट है, वेंडाइक और ब्लिंड है, एक डिफेंडर वहां से मैंने मैकनील लिया। मिडफील्ड में मैंने कूलन और नाइट वहां से पिक किए और नीदरलैंड से मैंने लिया है फ्रांकी डियोंग, डम्फ्रीज और शावी सिमंस, और फॉरवर्ड में मैंने कोडी गापको को पिक किया है। अब वाउट वेगोस्ट लेना है तो अगर आपको लग रहा है जावी सिमंस फ्लॉप होंगे तो उनके प्लेस में ले सकते हैं वाउट वेगोस्ट, नहीं तो अगर आपको लग रहा है फ्रांकी डियोंग बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे क्योंकि लास्ट मैच में बहुत ज़्यादा इनके पॉइंट्स नहीं आए थे, तो आप फ्रैंकी डियोंग वाले प्लेस में भी वाउट वेगोस्ट को ले सकते हैं, बट अभी मैं वेगोस्ट को ड्रॉप कर रहा हूँ। आपको लग रहा है सिमंस भी फ्लॉप होंगे, वेगोस्ट भी फ्लॉप होंगे, तो आप सिमंस हटा के भी फोर्थ डिफेंडर के साथ जा सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टनसी में मुझे गापको और डम्फ्रीज दो बेस्ट ऑप्शन लग रहे हैं, तो अभी के लिए मैं इन दोनों के कॉम्बिनेशन को ही सीवीसी करने वाला हूँ। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है, तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।